Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज लेकर आई हूँ class 8 hindi vyakaran का। आज हमारा टॉपिक है शब्द भंडार का नया रूप। क्या है? अनेकार्थी। तो पर्यायवाची हो गए, विलोम हो गए और शब्द भंडार के हम तीसरे पर आ गए, वो है अनेकार्थी। इनको हम शुरू करें उससे पहले बता दें कि Magnet Brains आपके लिए अद्भुत बैच लेकर आ चुका है। इसकी संपूर्ण जानकारी के लिए नीचे फ्लैश हो रहे नंबर पर आप डायरेक्ट कॉल करके सारी ही जानकारी ले सकते हैं, है ना। तो चलिए वापस टॉपिक पे आते हैं। जो हमें करना है भाई वो है अनेकार्थी। क्या होते हैं भाई, देखते हैं। चलिए अनेकार्थी क्या है पहले इनको समझते हैं हम। जिन शब्दों से एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं। अनेकार्थी का शाब्दिक अर्थ है अनेक अर्थ देने वाला। अभी हमने क्या पढ़ा था याद है आपको? पर्यायवाची पढ़े थे ना। पर्यायवाची में हमने एक शब्द के कई स्वरूप देखे मगर उन सबके अर्थ अलग-अलग थे, मतलब सॉरी उनके सबके अर्थ एक ही थे, ठीक है ना। ये क्या थे आपके पर्यायवाची यानी कि समानार्थी शब्द, बहुत सारे मगर अर्थ एक। अब इसी को पलट दीजिए, यानी कि अब शब्द जो है वो एक है और उसके अर्थ जो है वो बहुत ढेर सारे हैं। तो ये आपका क्या हो जाता है, अनेक आर्थी, यानी एक शब्द के कई सारे अर्थ कहलाते हैं अनेक आर्थी। तो अनेक आर्थी का सीधे सीधे अर्थ क्या हो गया, अनेक अर्थ देने वाला। जैसे हमने पढ़ा यहाँ पे, अब उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं, अब्ज क्या है, अब्ज, कपूर, शंख, चंद्रमा, कमल। अब अगर शंख होगा तो तब भी हम उसके लिए अब्ज इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर चंद्रमा है तो भी अब्ज इस्तेमाल कर सकते हैं, शंख है तो भी। अब ये देखिए सब चीजें अलग-अलग चीजें हैं, लेकिन इनके लिए हम शब्द क्या एक ही इस्तेमाल कर रहे हैं, अब्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। उसी तरह आ जाइए अली। अली जो एक शब्द है ये किन किन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, भौरे के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सखी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सखी यानी कि आपकी जो फ्रेंड है उसके लिए भी हम अली शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा आ रहा है आपका सखी हो गया, ठीक है, भौरा आप लोग उड़ते हैं ना, काला काला जो उड़ता रहता है उसको भौरा कहते हैं, उसको हम अली कहते हैं। सखी जो हमारी मित्र जो होगी यानी कि फीमेल फ्रेंड्स जो रहती हैं उनके लिए हम अली इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आता है कोयल, कोयल के लिए भी हम अली शब्द इस्तेमाल करते हैं, बिच्छू के लिए भी इस्तेमाल करते हैं और कौवा के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए ये एक अली, अब भौरा अलग, सखी अलग, कोयल अलग, बिच्छू अलग, कोयल अलग, कौवा अलग, अब ये सब अलग अलग है, लेकिन इन सब के लिए हम एक कॉमन वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, सिर्फ एक वर्ड का, वो है अली। तो यहाँ पर एक ही शब्द के ढेर सारे अर्थ होंगे, वो आपका कहलाता है अनेकार्थी शब्द। तो देखिए यहाँ पर क्या उपयुक्त उदाहरण में अब्ज और अली शब्दों के अनेक अर्थ वर्णित किए गए हैं, यानी इस एक शब्द के बहुत सारे अर्थ जो हैं वो आपको दिए गए हैं।
अब कुछ प्रमुख अनेकार्थियों को देखते हैं जो मेन हैं, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो हैं वो पूछे जा सकते हैं, वो हम आपके लिए लेकर आए हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, नंबर वन है अंक। अब अंक जो है हम किसके किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? गोद, अक्षर, गिनती, चिन्ह या भाग। अगर मम्मा की गोद में बैठोगे तो भी उसके लिए अंक बोलेंगे, अगर आप नंबर्स बोल रहे हो तो भी अंक बोलेंगे, अक्षर हैं तो भी अंक हैं, गिनती बोल रहे हैं तो भी है, चिन्ह है, भाग है, इन सभी के लिए हम अंक का इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। फिर आते हैं अर्थ। अर्थ का क्या है? धन, अभिप्राय, प्रयोजन। अब जो मनी है, पैसा है, रुपए, उसके लिए भी हम अर्थ शब्द का इस्तेमाल करते हैं। अब जब हम किसी पंक्ति है उसका हम अर्थ बताते हैं, वो उसके लिए भी हम अर्थ शब्द इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कोई प्रयोजन, कोई भी चीज़ का मतलब जो है वो हम देते हैं। उसी तरह अंबर, अंबर आकाश को भी बोलते हैं और वस्त्र को भी बोलते हैं, इसको भी अंबर बोलते हैं। अगम, अगम किसके लिए? दुर्गम के लिए बोलते हैं, सुदृढ़ के लिए बोलते हैं, अतः के लिए बोलते हैं, ना जाने योग्य के लिए बोलते हैं और ना चलने वाले। तो इन सभी के लिए जो है हम अगम शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम बोले कि हमसे नहीं चला जा रहा है, जैसे यहाँ पर दिया है नहीं चलने वाला, तो हम हमारे लिए क्या शब्द इस्तेमाल होगा? वो अगम इस्तेमाल होगा। हम्म, अगर हम बोलें कि भाई रास्ता बहुत मुश्किल है, तो रास्ते के लिए हम क्या बोलेंगे? दुर्गम है। हम्म, अज, अब अज कौन है? दशरथ जी के जो पिताजी थे उनका नाम अज था, तो उनके लिए हम बोलते हैं। ब्रह्मा जी को भी हम अज बोलते हैं। फिर बकरा जो होता है ना, गोट, मेल गोट जो होता है, उसके लिए भी हम बोलते हैं। जो पैदा ना हुआ हो उसके लिए भी अज बोलते हैं। तो यहाँ पर हमने अज कितने चीज़ों के लिए बोला? दशरथ जी के पिताजी के लिए है, जो पैदा नहीं हुआ उसके लिए है, बकरा है, ब्रह्मा है, इन सभी के लिए हम इसे इस्तेमाल करते हैं। फिर नेक्स्ट आते हैं अग्र। अग्र मतलब क्या होता है? आगे का हिस्सा पहले या श्रेष्ठ। तो आगे का जो सिरा होता है, कोई भी चीज़ है ना, उसके आगे का जो पार्ट होता है उसे अग्रभाग बोलते हैं, बोलते हैं ना अग्रभाग। उसी तरीके से क्या है, पहला, कोई चीज़ अगर पहला है तो उसके लिए भी, श्रेष्ठ है तो उसके लिए भी हम क्या बोलेंगे, अग्र का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आते हैं अर्क। यहाँ पर क्या आएगा आपका? अर्क। अर्क हम किस चीज के लिए इस्तेमाल करते हैं? सूर्य के लिए, रविवार के लिए और रस के लिए। इन सभी के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? अर्क इस्तेमाल करेंगे। आगम क्या है? आगम, उसके लिए क्या है? शास्त्र, वेद, एक प्रमाण, भविष्य, इन सभी के लिए हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं? आगम। आराम क्या होगा? बागीचा, विश्राम या शांति, इन तीनों के लिए हम आराम इस्तेमाल करते हैं। बगीचा है, आराम। हम्म?
अपेक्षा, आशा या तुलना, हम किसी चीज के बोलते हैं ना इसकी अपेक्षा ये ज्यादा अच्छा है, तो वहां पर हम अब क्या इस्तेमाल किया हमने, अपेक्षा। अब हम किसी चीज से आशा लगा रहे हैं, हमारी अपेक्षा है कि आज वो जरूर आएगा, है ना, तो यहाँ पर हम आशा और जो है तुलना, इन दोनों के लिए अपेक्षा शब्द लगा सकते हैं। नेक्स्ट है अक्षर। अक्षर किसे बोलते हैं? वर्ण को बोलते हैं, आत्मा को बोलते हैं, नष्ट ना होने वाला है, गगन है और ब्रह्म है, इन सभी के लिए ही हम अक्षर शब्द का इस्तेमाल करते हैं। फिर है अघ, अपवित्र, पाप, पापी, दुख, दुष्ट, दुष्कर्म, इन सभी के लिए अघ इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर है अवकाश। अवकाश किस लिए? अवकाश मतलब मोस्टली हम लोग अवकाश जानते हैं छुट्टी के लिए, हॉलिडे के लिए, ठीक है। तो क्या है? छुट्टी, अवसर, स्थान, फासला, गुंजाइश। अब बोलते हो ना इस चीज का अवकाश तो यहाँ पर नहीं है, तो मतलब गुंजाइश नहीं है कि ये काम हो सके, तो उसके लिए हम क्या बोल देते हैं, अवकाश नहीं है। फिर है चौदहवां है आदि। आदि का मतलब क्या हुआ? प्रारंभ या वगैरह। अब जैसे हम लोग बोलते हैं ना आ, इसका कोई आदि नहीं, आदि का जो है अपोजिट क्या था, अंत था। आदि मतलब होता है जो एकदम प्रारंभ में हुआ। फिर उसके बाद आते हैं वगैरह, जैसे मतलब राम लक्ष्मण, राम लक्ष्मण, भरत शत्रुघ्न, सीता आदि जो हैं सब मिलजुल कर रहते थे। तो यहाँ पर आदि मतलब बहुत सारे लोगों को उसके साथ ऐड किया जाता है, तो यहाँ पर हम आदि शब्द इन लोगों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अच्छा सुंदर के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, उचित के लिए भी इस्तेमाल करते हैं और सकुशल के लिए भी। हम बोलते हैं ना आप कैसे हो, हम अच्छे हैं, तो यानी कि सकुशल हैं। ये कैसा, अब जैसे हमने बताया कि इसकी वनस्पति ये ज़्यादा सही है, ये ज़्यादा उचित है, तो हम इससे इससे तो अच्छा ये है, बोलती हूँ। फिर उसके बाद सुंदर, कोई चीज़ बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत अच्छा है यार, ये तो कितना प्यारा लग रहा है, ऐसे बोलते हैं ना, तो वो चीज़ हो जाती है। फिर है अरुण। अरुण के लिए क्या बोलेंगे? लाल रंग, बाल सूर्य, सूर्य का सारथी, सिंदूर, सोना। फिर आते हैं आधी। आधी के लिए क्या बोलेंगे? विपत्ति, अभिशाप, धरोहर, मानसिक पीड़ा। फिर आते हैं आस्था, विश्वास, सहारा, सभा, आदर। फिर नेक्स्ट है आतुर, उतावला, व्याकुल, उत्सुक, विकल। हम्म? फिर है उत्सर्ग, दान, त्याग, समर्पित, बलिदान। तो देख रहे हो ना एक शब्द के कितने कितने सारे अर्थ निकल रहे हैं, तो उन सभी को ध्यान रखना। हाँ, अब इनको लर्न तो आपको करना पड़ेगा। हम्म? फिर आते हैं उपाय। उपाय के लिए क्या बोलते हैं? विधान, सेवा, इलाज, उपचार। फिर है कनक। कनक हम सोना को भी बोलते हैं, धतूरा को भी बोलते हैं। तो अलंकार कराते समय हमने इसका एक उदाहरण भी दिया था, कनक कनक ते सौ गुणी मादकता अधिकाय, या खाए बौरात जगवा पाए बौराए। एक कनक सोना जो है वो किसी को मिल जाए तो वो पागल हो जाता है, एक धतूरा जिसे कोई खा ले तो वो पागल हो जाता है। तो कनक का क्या हुआ, दो अर्थ हुए। फिर है कर। कर का मतलब क्या होता है? कर शब्द हम किरण के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, अपने हाथों के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, हाँ, ये जो हाथी की सूंड होती है उसके लिए भी इस्तेमाल करते हैं। रश्मि अर्थात जो चांद की जो रोशनी है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। टैक्स के लिए आप बोलते हैं ना, हमने कर अदा कर दिया, जैसे हम लोग के यहाँ जो कर लगता है जीएसटी सीएसटी जो टैक्स लगते हैं उनको हम कर भी बोलते हैं। फिर है क्रिया। क्रिया किसके लिए? प्रयत्न, गति, व्याकरण शब्द है। व्याकरण में भी क्रिया आती है। कोई चीज़ के लिए हम कोई प्रयत्न कर रहे हैं तो उसके लिए क्रिया है, कोई चीज़ मूवेबल है तो उसके लिए भी हम क्रिया का इस्तेमाल करते हैं। फिर आते हैं कृष्ण। कृष्ण के लिए क्या है? काला, नीला, वासुदेव के पुत्र और अंधेरा पक्ष। नेक्स्ट आते हैं कटक। कटक के लिए क्या बोलेंगे? सोना, समूह, सेना, घर, सोने का कड़ा, पैर में पहनने वाला। तो ये सभी कटक के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। फिर कुशल के लिए क्या कर सकते हैं? कुशल शब्द हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं? निपुण के लिए, चतुर के लिए और खैरियत के लिए। कुल शब्द हम सब और वंश के लिए इस्तेमाल करते हैं। काम जो करते हैं, रोजगार, कार्य, प्रेम, बलराम, इन सभी के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? काम शब्द। अब जैसे हम कहाँ, तुम कहाँ, कहाँ काम करते हो तो बेसिकली कहाँ है, कहाँ जॉब करते हो, अर्थात तुम्हारा रोजगार क्या है। फिर कार्य, तुम ये क्या काम कर रहे हो, कोई व्यक्ति अगर कोई बैठा है तो क्या काम कर रहे हो, यानी कि क्या कार्य कर रहे हो। फिर आते हैं प्रेम, जो प्रेम की जो भावना होती है उसको हम जो है उसमें काम वासना भी एक भाव होता है, तो उसके लिए हम काम का इस्तेमाल करते हैं। बलराम जी आप जानते हो, ओ श्री कृष्ण जी के बड़े भाई बलराम, उनके लिए भी हम काम का इस्तेमाल करते हैं। फिर आते हैं गुण। गुण शब्द किन के लिए? गुण, रस्सी, तीन गुण, सत रज तम, यानी कि तीन जो गुण होते हैं ना, सत रज तम, उनके लिए भी हम इस्तेमाल करते हैं। फिर है गुरु। गुरु कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं? गुरु हम शिक्षक को भी बोलते हैं, बड़ा को भी हम गुरु बोलते हैं, भारी को भी गुरु बोलते हैं और कला को भी हम गुरु बोलते हैं। फिर आते हैं गो, गाय, पृथ्वी, इंद्रिय। अब गो किसके लिए बोलते हैं? गाय के लिए गो बोलेंगे। फिर उसके बाद पृथ्वी, पृथ्वी के लिए भी गो शब्द का इस्तेमाल करते हैं और इंद्रिय के लिए भी हम गो का इस्तेमाल करते हैं। ग्रहण, ग्रहण यानी कि ग्रहण कर लेना बोलते हो ना, तो ग्रहण का तात्पर्य क्या है? लेना होता है, धारण करना होता है, सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है। सॉरी। फिर है गति। गति क्या है? सदगति, दशा, मोक्ष। भक्ति के लिए अंग भाग, पूजा सेवा। भेद इस्तेमाल करते हैं रहस्य, अंतर और प्रकार में। भूत को हम इस्तेमाल कहाँ पर करते हैं? भूत तो आप लोग जानते हो ना, वो वैसे तो हम लोग भूत प्रेत के लिए बोलते हैं, लेकिन भूत और भी होता है। क्या होता है? बीता हुआ या प्रेत। तो यहाँ पर बताया ना, भूतकाल, एक तो जो बीत गया उस काल के लिए हम भूतकाल कहते हैं, और दूसरा जो प्रेत होते हैं उनके लिए भी हम भूत का इस्तेमाल करते हैं। फिर है बाजी। बाजी किसको बोलते हैं? घोड़ा, पक्षी, बाण, इनके लिए हम बाजी का इस्तेमाल करते हैं। फिर आते हैं वार। वार किस चीज के लिए बोलते हैं? दिन के लिए और प्रहार के लिए। हम बोलते हैं ना सोमवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार, गुरुवार, सब बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? तो वो वार हो गया एक तो। दूसरा प्रहार, जैसे क्या कहते हैं, उसने तलवार से वार किया, तो वार करना मतलब प्रहार के लिए भी हम वार का इस्तेमाल करते हैं। फिर आते हैं वर। वर का मतलब क्या होता है? सुंदर, दूल्हा, श्रेष्ठ, आशीर्वाद। हम्म? वर्ण, वर्ण के लिए हम क्या बोलते हैं? रंग, जाति, अक्षर। रूढ़ी के लिए जन्म, प्रथा, चढ़ाई, विचार। लाल के लिए पुत्र, लाल रंग, एक रत्न, एक चिड़िया। शशांक, चंद्रमा, मोर। शिव, कल्याणकारी शंकर जी। सर के लिए क्या बोलेंगे? तालाब, जलाशय, सरोवर, तड़ाग। सारंग के लिए सर्प, बाण, मृग, मेढक, कोयल, तालाब। तो देखा ना, सारंग तो कितने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सर्प को भी सारंग बोलते हैं, बाण को भी सारंग बोलते हैं, मृग को भी सारंग बोलते हैं, मेढक को भी सारंग बोलते हैं, कोयल को भी सारंग बोलते हैं और तालाब को भी सारंग बोलते हैं। तो देखिए ना, एक शब्द कितनी अलग अलग चीजों के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं। नेक्स्ट है सुरभि। सुरभि किसके लिए बोलते हैं? सुगंध, पृथ्वी, गाय के लिए बोलेंगे। फिर है आपका संगम, मिलन, दो नदियों का मिलन स्थल, प्रेम। सूत, सारथी, सूत्र, धागा। शिखी, पर्वत, अग्नि, मोर। श्यामा, स्त्री, यमुना, नदी, रात। ये सभी क्या है ना, जो है आपके जो स्त्री हैं, यमुना है, नदी है, रात, ये सभी इनके लिए हम श्यामा शब्द का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि सभी स्त्रीलिंग में ही आ रहा है। हंस, आत्मा, पक्षी का नाम और सूरज के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। हित, भलाई, प्रेम, लोभ, ठीक है, इन सभी के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? आपका हित। फिर आते हैं हलधर। हलधर किसे बोलते हैं? बलराम, किसान और बैल। अब ये तीनों लोग हल, हल को धारण करते हैं। बलराम जी के अपने कभी देखा हो तो वो हल को धारण किए रहते हैं। किसान भी हल लेता है, बैल अपने कंधों पर हल को धारण करता है, तो इन सभी को क्या बोलते हैं? हलधर। फिर है हरि, विष्णु, इंद्र, सांप, सिंह, सूर्य, तोता, बंदर। अब देखो हरि कितनों को बोलते हैं? विष्णु जी को भी बोलते हैं, इंद्र को भी बोलते हैं, सांप को भी बोलते हैं, सिंह को, सूर्य को, तोते को और बंदर को, सभी को जो है वो हरि बोला जाता है। फिर है हार। हार किसको बोलते हैं? गले में पहनने वाला, पराजय, हल यानी कि खेत जोतने के लिए प्रयुक्त होने वाला यंत्र और समाधान, इन सभी के लिए हम हल बोलेंगे। फिर है पतंग, पक्षी, सूर्य, उजड़ उड़ने वाली पतंग। हम्म? फिर है पयोधर। पयोधर कौन है? पर्वत है, स्तन है, बादल है। इन सभी के लिए हम क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? पयोधर को इस्तेमाल कर रहे हैं।
फिर नेक्स्ट है पट। पट किसके लिए बोलते हैं हम? कपड़े के लिए भी बोलेंगे, पर्दे के लिए बोलेंगे और किवाड़ के लिए बोलेंगे। किवाड़ यानी कि जो दरवाजा होता है उसके लिए भी हम क्या बोलते हैं? पट बोलेंगे। पर्दा यानी कि जो कर्टन होता है, कपड़ा, उन सभी के लिए, सबके लिए हम क्या बोलते हैं? पट बोलते हैं। फिर है पृष्ठ, पीछे का भाग और पर्दा। तो अब देखो यहाँ पर पट हो या पृष्ठ हो, दोनों ही का मतलब यहाँ पर पर्दा निकल के आता है, है ना। फिर आते हैं पूर्व, यानी पहले और एक दिशा। हम बोलते हैं ना मेरे से पूर्व वो आ गया था, यानी मेरे से पहले वो आ गया था। और सूरज कहाँ से निकलता है? पूर्व दिशा से निकलता है, है ना। फिर आते हैं पद। पद मतलब होता है ओहदा या पैर। अब जैसे पोस्ट होती है, आप जैसे मैनेजिंग डायरेक्टर है, डायरेक्टर है, सीनियर एग्जीक्यूटिव है, तो ये सभी क्या है? पोस्ट के नाम है, अर्थात ओहदे के नाम है। और हमारा पैर, इन दोनों के लिए हम क्या बोलते हैं? पद का शब्द। फिर है चपला। चपला बिजली को भी चपला बोलते हैं, लक्ष्मी को भी चपला बोलते हैं और चंचला को भी चपला बोला जाता है। जो चंचल होता है बहुत ज्यादा, जो लड़कियां चंचल होती हैं उनके लिए भी चपला शब्द इस्तेमाल होता है। फिर है चरण। चरण क्या? पैर के लिए भी हम चरण इस्तेमाल करते हैं, कविता का अंश भी जो होता है उसे चरण बोलते हैं और चलन को भी चरण बोलते हैं। फिर है चीर। चीर का मतलब क्या होता है? कुश्ती के दांव पेच बोलते हैं ना कि भाई उस पहलवान ने दूसरे पहलवान को चीर डाला। तो चीर डालना लिटरली फाड़ डालने से नहीं है, मतलब उसने उसको पटक दिया अच्छे से, तो वो एक दांव पेच का नाम है। फिर है वस्त्र जो है वो भी चीर कहलाता है और पट्टी जो है वो भी चीर कहलाती है। अब आ जाते हैं अड़सठ पे, ठीक है। देखिए कितने सारे करा रही हूँ ना, ध्यान से सब कुछ लर्न कर लेना। हाँ, चक्र। चक्र को क्या बोलते हैं? पहिया, चाक, चकवा, सेना। तो अब चक्र शब्द जो है इतने सारों के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर आते हैं चाल। चाल किस चीज के लिए इस्तेमाल करते हैं? गति, चाल, चलन, रस्म, इन सभी के लिए हम चाल शब्द को इस्तेमाल करते हैं। फिर आता है चेतन। चेतन किसको बोलते हैं? परमात्मा, मन, आत्मा, सजीव, इन सभी के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया? चेतन शब्द को इस्तेमाल किया। फिर आते हैं जाल। जाल किसके लिए बोलते हैं? फंदा, झरोखा, माया, जादू, इन सभी के लिए बोलते हैं ना कि भाई क्या जाल फेंका, तो यहाँ पर जाल का मतलब जादू भी हो सकता है, माया भी हो सकती है, सभी कुछ हो सकता है। फिर आते हैं ज्येष्ठ। ज्येष्ठ किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? श्रेष्ठ, यानी कि जो बहुत ही ज्यादा उच्च है उसके लिए ज्येष्ठ बोलते हैं। बड़ा है जो उसके लिए भी ज्येष्ठ बोलेंगे। बड़ा भाई है उसे भी ज्येष्ठ भ्राता बोलते हैं। एक महीने का नाम है, आपको हिंदू कैलेंडर के अनुसार जो है एक महीने का नाम भी ज्येष्ठ होता है, जिसे हम लोग जेठ मास भी कहते हैं। फिर आते हैं जीवन। जीवन किसको बोलते हैं? भाई जल, जल भी जीवन है, वायु भी जीवन है और हमारे प्राण भी जीवन है। तो इन तीनों के लिए हम जीवन का इस्तेमाल करते हैं।
फिर आता है जड़। जड़ यानी अचेतन, मूर्ख और मूल। अचेतन यानी कि जिनमें जान नहीं होती, वो आपका जड़ हो गए। मूर्ख यानी कि जड़ बुद्धि बोलते हैं, बिल्कुल जड़ बुद्धि हो, उसके लिए भी हम जड़ इस्तेमाल करते हैं। मूल यानी कि जो पेड़ की जो स्टेम, जो क्या कहते हैं आपकी रूट्स होती हैं, उनके लिए भी हम जड़ को इस्तेमाल करते हैं। तो जब मूल मतलब भी होता है वो भी और जड़ दोनों ही पेड़ की रूट्स के लिए इस्तेमाल, पौधों की जो रूट्स होती हैं उनके लिए इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है जलज। अब जलज हम मोस्टली जलज किसके लिए पहचानते हैं? हम कमल के लिए पहचानते हैं, लेकिन और भी जलज शब्द किसी और के लिए इस्तेमाल होता है। वो क्या है? शंख के लिए इस्तेमाल होता है, चंद्रमा के लिए इस्तेमाल होता है, कमल के लिए होता है और मोती के लिए होता है। ये सभी क्या है? जलज के नाम से जाने जाते हैं। फिर आता है दल। दल किसको बोलते हैं? पार्टी को बोलते हैं, पत्ते को बोलते हैं, समूह को बोलते हैं, पक्ष को बोलते हैं। जैसे अब बहुत सारी राजनीतिक पार्टियां हैं तो उनको राजनीतिक दल भी कहा जाता है। पत्ता, पेड़ का पत्ता है उसको भी दल बोलेंगे। उसी तरीके से समूह है यानी बहुत सारे लोगों का जो ग्रुप है उसको भी हम दल बोलते हैं। एक पक्ष में जाना वो भी दल कहलाता है। फिर है द्विज। द्विज जो है आपको पता है कि ब्राह्मण को बोलते हैं, लेकिन पक्षी को भी बोलेंगे, क्षत्रिय को भी बोलेंगे और चांद को भी बोलेंगे। इन सभी को क्या बोला जाएगा? द्विज बोला जाएगा। फिर आते हैं दंड। दंड किसके लिए बोलते हैं? सजा के लिए बोलते हैं, डंडा भी बोलते हैं और जुर्माना। भाई आपको अगर कोई मान लीजिए पैसा जुर्माना लगाया जाता है तो आपको इतना दंड दिया गया है कि इतना पैसा आपको भरना है। फिर सजा सुनाई गई वो दंड, जो डंडा होता है उसको भी दंड कहते हैं। धर्मराज किसको बोलते हैं? न्यायी राजा को भी धर्मराज बोलते हैं, यमराज को भी धर्मराज बोलते हैं और युधिष्ठिर को भी धर्मराज बोलते हैं, क्योंकि ये सभी धर्म पे चलने वाले, तो इसीलिए इन सभी को क्या बोला जाता है? धर्मराज। फिर आते हैं नग। नग किसको बोलते हैं? पर्वत को बोलते हैं, वृक्ष को बोलते हैं, नगीना को बोलते हैं और संख्या को बोलते हैं। इन सभी को क्या बोला जाता है? नग। नेक्स्ट आते हैं नंगा। नंगा किसको किसको बोलते हैं? जो नग्न है, जो पूरी तरीके से जो निर्वस्त्र होता है उसको नंगा बोलते हैं। इसके अलावा जो लुच्चा है, लुच्चा यानी कि जो बहुत ही तिगड़े में लगाकर पैसे किसी से लूट ले जाता है ना, तो उसको भी, लुच्चे को भी नंगा बोला जाता है। जो बेशर्म है, जिसको कुछ भी कहने या कुछ भी करने में शर्म नहीं आए, उसके लिए क्या बड़े नंगे व्यक्ति हो। तो नंगे व्यक्ति का तात्पर्य क्या हो गया? वो कोई ऐसी हरकत कर रहा है या कोई ऐसी बातें बोल रहा है जिसमें उसको शर्म नहीं आ रही है, तो उस व्यक्ति के लिए भी नंगा इस्तेमाल किया जाता है। आदमी के लिए भी नंगा इस्तेमाल होता है, ठीक है, बेशर्म आदमी के लिए। फिर आते हैं नाग। नाग किसको बोलते हैं? हाथी को बोलते हैं, पर्वत को बोलते हैं, सांप को बोलते हैं और बादल को बोलते हैं। तो नाग अभी तक तो हम क्या जानते थे कि सांप को ही बोलते हैं, लेकिन अब देखिए नाग शब्द कितने के लिए इस्तेमाल होता है। फिर आते हैं श्रृंखला। श्रृंखला क्या होती है भाई? मेखला को भी बोलते हैं, क्रम को भी बोलते हैं और जंजीर को। मेखलाकार जो है आकार को होता है, क्रम यानी कि सीक्वेंस हो गया, और जंजीर जो होती है आपको पता है चेन, उसको भी श्रृंखला बोलते हैं। तो यहाँ देखा ना हमने कितने सारे आपको अनेकार्थी बताए, तो एक तरीके से आप अनेकार्थी से परिचित हो गए। यहाँ पर क्या होता है, वैसे तो अनेकार्थी बहुत होते हैं, यहाँ पर हम कुछ लेकर आए थे। अब ये तो हमने पढ़ा दिया, लेकिन अब हमारा जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा ना उसमें अब हम इसकी सारी प्रैक्टिस कराने वाले हैं, तो जिसमें हमारे कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी रहेंगे और कुछ एक्सरसाइज भी रहेंगी। तो इसके जरिए हमारी पूरी प्रैक्टिस यहाँ पर अच्छे से हो जाएगी, है ना। और फिर उसके बाद हम एमसीक्यूज करेंगे। तो पैटर्न हमारा वही चल रहा है, एक्सप्लेनेशन रहेगा, question answer, exercise, then MCQs. तो हम चैप्टर एक्सप्लेन कर रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं और फटाफट टेस्ट ले रहे हैं। तो सारी पैटर्न कर लेने से क्या हो जाता है ना, हमारे दिमाग में हर एक चीज़ बहुत ही अच्छे परफेक्टली बैठ जाती है, है ना। तो ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम प्रश्नोत्तर और क्या करने वाले हैं, एमसीक्यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि आप सभी के लिए आ चुका है अद्भुत बैच, तो जल्द से जल्द इसका आपको पार्ट बनना है। Class six to eight English medium के लिए अद्भुत बैच लॉन्च हो चुका है, तो जल्द से जल्द इसमें आपको आना है, पार्ट बनना है, अपनी पढ़ाई करनी है। तो इस बैच के अंदर आपको सिक्स टू एट्थ क्लासेस में जो सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं वो है science, math, social science, English, Hindi और संस्कृत। ये सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं। ये सारे सब्जेक्ट में जितना भी आपको पढ़ाया जाएगा वो सभी सीबीएसई बोर्ड के सिलेबस पर बेस्ड रहेगा। तो पूरा हमने एक्सप्लेन करा दिया। एक्सप्लेन कराने के बाद भी हमारे पास में बहुत सारे डाउट्स रह जाते हैं, बहुत सारे डाउट्स रह जाते हैं। तो फिर आपके लिए एक सेशन ऑर्गेनाइज किया जाएगा जिसमें आप हर चैप्टर के अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। तो वो रहेगा आपका डाउट सॉल्विंग सेशन। फिर नेक्स्ट जो आपका आता है वो है वन शॉट रिवीजन। भाई हमने चैप्टर पढ़ा दिया आपको, ncert सॉल्यूशंस वगैरह सब करा दिए, डाउट भी सॉल्व कर दिए, तो अब फटाफट हम रिवीजन कराएंगे सारा जितना हमने पढ़ाया था वो आपको एक शॉट में पूरा रिवाइज करा देंगे, वो हो जाएगा वन शॉट रिवीजन। अब इन सारी चीज़ों के आपको ई नोट्स भी प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, जितना हमने पढ़ाया इन सभी के ई नोट्स आपको मिल जाएंगे। ये सब हो जाने के बाद अब हम आपका लेंगे टेस्ट, ठीक है। टेस्ट करिए, सेल्फ असेसमेंट कीजिए, क्या चीज़ें हमारी समझ में आई, क्या नहीं आई, जो नहीं आई उसे फिर से पढ़ेंगे और जो उनके हम सोल्यूशंस भी दे देंगे टेस्ट के आपको। ये सब करने के बाद ये सारी चीज़ें ना, अब ये इनका जो स्टेप बाय स्टेप कैसे पढ़ना है इन सब का माइंड मैप्स भी आपको पहले से दे दिया जाएगा। फिर ये आपके रहेंगे एम आई क्यूज यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपको पढ़ाए जाएंगे और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एम सी क्यूज भी, क्योंकि भाई क्वेश्चन पेपर जो हमारे पास आता है उसमें सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जाहिर सी बात है कि हमें दोनों चीज़ें पढ़नी है ना। तो जो आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे वो एम आई क्यूज के वीडियोस में मिल जाएंगे और जो ऑब्जेक्टिव हैं वो एम सी क्यूज बेस में मिल जाएंगे। तो अब ये जितना मैंने बताया ये हर एक चैप्टर के साथ होगा, हर सब्जेक्ट में हर चैप्टर के साथ आपको इसी पैटर्न में पढ़ाया जाएगा।
अब सोचिए, इतने सारे सब्जेक्ट्स, इतने बढ़िया पैटर्न, और वो भी उस पर भी सोने पे सुहागा ये कि आपको ये सभी कुछ मिल रहा है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में, ठीक है। ये सब कुछ क्या मिल रहा है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में। और उस पर एक बात और, अगर आपने ये मैग्नेट टेन जो है कूपन लगा दिया तो एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो यानी कि टोटल हो गया fifty plus ten, sixty percent discount. इतनी सारी चीज़ें आपको सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट में मिल रही हैं। तो जल्द से जल्द आपको अपना एनरोलमेंट इसमें कराना है। तो मैंने तो बहुत सारी चीज़ें बता दी, लेकिन अभी भी आपके पास बहुत सारे क्वेश्चंस हैं कि भाई हम इसको कैसे ज्वाइन करें, क्या है। तो ये सारा प्रोसीजर जो है आप जानना जो कुछ भी चाहते हैं, जो भी आपके ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, उन सभी को जानने के लिए आप सीधे इस नंबर पे कॉल लगा दो। क्या है, seven zero four nine five nine seven four zero eight, इस नंबर पे सीधे कॉल लगा दो। जितने क्वेश्चन हैं वो सब पूछ डालो, सारे आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। अब अगर मान लीजिए आप फोन नहीं कर सकते हो तो हम क्या करें, नीचे जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आपको लिंक दिया गया है, उस लिंक को क्लिक करिए, उसमें एक फॉर्म दिया गया, फॉर्म को फिल करिए, सबमिट करिए, और जैसे ही आप सबमिट करोगे कुछ देर बाद सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाएगी। तो दोनों तरीके से आप काम कर सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है सारी इन्फॉर्मेशन ले लो और जल्द से जल्द जो है इस बैच को ज्वाइन कर लो, इससे आपकी पढ़ाई और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो ये तो मैंने अद्भुत बैच के बारे में, और ये वीडियो भी हमारा पूरा ख़त्म हो गया, लेकिन अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो में अब हम आगे का काम करेंगे, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.